मेरे हिसाब से मैं सच में बताऊं तो BGMS मेरे को इंटरेस्टिंग बहुत ज्यादा लग रहा है, मतलब बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग। मतलब तुमको दो मैचेस के लिए एक घंटा वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो मैचेस तुम शायद पैंतालीस मिनट के अंदर खत्म कर लोगे। एक एवरेज गेम होता है रैंगल और मिरामाल, मिरामार का 27 मिनट, अगर ई स्पोर्ट्स लॉबी बनती है तो 27 मिनट का वो गेम चलता है। अब अगर इतने सारे फैक्टर्स हैं तो मैं मान के चलता हूं 27 मिनट का गेम शायद 22 या 23 मिनट में खत्म हो जाए। तो अगर 22 या 23 मिनट में एक मैच खत्म हो रहा है तो दो मैचेस खत्म होने में 45 मिनट लगेंगे। तो आपका भी समय हो गया, बच गया, उनका भी समय बच गया। इंपैक्ट प्लेयर कहता है कि जो तीन प्लेयर हैं आईजीएल को छोड़ के, उनमें से एक चिट्ठी निकालनी पड़ेगी और उस चिट्ठी पे जिसका नाम है उस प्लेयर के पास पावर आएगी कि अगर वो एक फिनिश निकालेगा तो उसको दो पॉइंट मिलेंगे। ये टोटली रैंडम है। एक जार होगा, जार में नाम लिखा होगा, आईजीएल आएगा, एक पत्ता उठाएगा, इंपैक्ट प्लेयर का नाम निकलेगा और वो इंपैक्ट प्लेयर बन जाएगा। हाँ, तो हम लोग इंपैक्ट प्लेयर पर थे। कार्निवल गेमिंग में इंपैक्ट प्लेयर अगर मुझे किसी को बनाना होगा तो मैं बनाऊंगा, आ, मेरे हिसाब से एस पावर ही है, पर अभी तक सीन सही नहीं चल रहा भाई का, तो नियो को बना सकते हैं इंपैक्ट प्लेयर। हाँ, नियो को बना सकते हैं। गॉड लाइक में तो भाई सवाल ही नहीं है, एडमिनो ही रहेगा। टीम तामिलाज में किसने सबसे ज्यादा मारा है, फॉक्स, फॉक्स को चूज कर सकते हैं। एट बिट में से सबसे ज्यादा ऑब्वियसली माइटी अभी का अगर देखा जाए तो। मोगो में अगर किसी को देखा जाएगा तो फिलहाल के लिए तो डेल्टा पीजी चल नहीं रहे, तो जस्टिन को बना देते हैं। सवाल ही नहीं है, गोकुल बनेंगे। सोल में से कौन बनेगा, नकुल को बनाएंगे। मैं सौम्य को नहीं बना रहा हूं, मेरा अपना रीजन है, पर मैं नकुल से ज्यादा उम्मीद रखता हूं, तो मुझे लगता है नकुल इंपैक्ट प्लेयर बन सकता है। बाउंटी कहती है कि लीग स्टेजेस का जब पहला मैच ओवर हो जाएगा तो हमारे पास जो स्टैंडिंग आएगी पहले मैच के बाद, उसकी जो टॉप फोर टीम रहेंगी उनके ऊपर है बाउंटी। यानी कि अगर कोई टीम आती है इन चार में से किसी एक टीम को पूरा फिनिश करती है, पूरा मतलब चार के चारों बंदों को फिनिश करती है, तो आपको दस पॉइंट्स मिलेंगे। हमारे पास ये जो बाउंटी वाला सीन है ये सैटरडे संडे है, यानी एक सैटरडे संडे, then दूसरा सैटरडे संडे, then शायद तीसरा सैटरडे संडे भी है। चलो ये हो गया हमारा डेथ नोट। और हमने टॉप थ्री प्रेडिक्शन भी करी थी, जिनको नहीं पता एक्स इसीलिए कह रहा हूं फॉलो कर लो। टॉप थ्री प्रेडिक्शन हमने किए थे। आ, सोल ये इवेंट जीत रही है, सेकंड पे आपकी गॉड्स रेन आ रही है, थर्ड पे आपकी सीजी आ रही है। ये हमारी प्रेडिक्शन थी जो हमने कल के दिन पे ट्विटर पे करी थी।